हलो एवरिवन वेल्कम तो निट यूजी इन 10 ब्रॉट यू बाइ अनकाडमी जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लेर्निक प्लाइब प्लाइब यहां आपको मिलती है डेली लाइफ क्लासे लाइफ टेस्ट इन क्विज्जेस स्ट्रॉक्चर्ट कोर्सेज अन अलिमि है 136 1224 सिंस नीट यूजी का सिलेबस काफी वास्ट है थोड़ा टाइम टेकिंग होता है इसलिए एक साल या दो साल का पकेज सबस्यादा पॉपलर है और आप देखेंगे एक साल के पैकेज में सिर्फ आप 6000 और आट करते हैं तो मिलता है दो साल का पैकेज on top of that अगर मेरा का referral code love10 यह यूज किया तो आपको मिलेगा extra 10% का off जो भी हमारी base prices है मेरा नाम लवकेशो और श्रिवास्तवा है मेगल यूनिवर्सिटी कानडा मैं as a researcher मैं इससे मैं काम कर रहा हूँ और आप personally मुझ से जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना telegram link नीचे add कर दिया है तो आ एक था जो fossil fuels थे ठीक है या fossils थे उन्होंने हमको बताया कि एक समय ऐसे रहा होगा नहीं तो उससे पहले तो सब हवा में ही बात हो रही थी कि यह हो सकता है यह हुआ होगा ठीक है तो अब दीमें दीमें साइंटिस्तों ने थोड़ा इसका base खोजना शुरू किया कि evolution को किस चीजों पर base किया जाए तो एक तो आपने देखा fossil हो गया दूसरी होती है homology and analogy क्या होता है इसमें देखें तो अभी यह जो आपको diagram देख रहे हैं इसमें अभी ध्यान मत देना अभी हम आएंगे उस पर तो basic चीज अगर आप देखो homology और analogy क्या है homology होती है कि same चीज जै में चीता में वेल में बैट में लेकिन सबका काम अलग-अलग है बैट में वह उड़ने के काम आ जाता है वेल में वह स्विम करने के काम आ जाता है चीता में वह स्पेशलाइज है दोड़ने के लिए हमारे अंदर ठीक है हम जो फोर लिम की बात कर रहा हूं ठीक है हमारे अ कुछ और काम है हाथ है उठाने के लिए समान ठीक है अब बात आती है कि आपमें देखा कि हैं तो यłem सब it responded लेकिन का काम अलग-ालग कॉगया ठीक है काम अलग-अलग हो गया ऐसे ही कुछ छीज होती है अब जैसे आफ विंग्स की वाली बात है दुनों का काम origin अलग है लेकिन काम सेम है तो आपने देखा यहां दो सेट तयार हुए एक जिसमें origin सेम है लेकिन आगे जाके काम अलग हो जाता है एक जिसमें origin अलग है लेकिन आगे जाके काम सेम हो जाएगा ठीक है तो इसी की बाते हम आगे करेंगे अच्छा comparative anatomy and morphology shows similarities and differences among organisms of today's and that existed years ago बिल्कुल होना ही होना है ठीक है such similarities can be interpreted to understand whether common ancestors were shared or not self-explanatory sentence अब देखो इसमें for example whales हो गए bats हो गए cheetah and human सब मैमल्स हैं यहां पर देशेर similarities इन दी पैटर्न ऑफ बोन्स औफ फोर लिंग मतलब हाथ हमारा जो है दो दीज फोर लिंग परफॉर्म डिफ्रेंट फंक्शन्स इन दीज आनिमल्स आपको पहले भी बता दिये है लेकिन अब इनका anatomical structure देखोगे तो सब में humorous radius अलना carpals metacarpals phalanges ठीक है जो skeletal system में पढ़ा होगा न आपने लेकिन काम मैंने देखो अलग है man जो है वो हाथ history same है ठीक है इसी टाइप को अब हम क्या देखेंगे देखो इन दीज अनिमल्स दस्ट्रक्चर डेवलब्ड अलॉंग डिफरेंट डायरेक्शन्स द्यू टू अडाप्टेशन्स तू डिफरेंट नीड्स ठीक common sentence इस ही टाइप के evolution को हम बोलेंगे divergent evolution क्यों क्यों क्योंकि देखो origin एक है इससे ऐसे धेर सारी चीज़े बन गई या इसी को आप बोल सकते हैं function ठीक है त्यान रखना इसमें confuse मत होना तो divergent evolution में homologous structure होंगे homologous मतलब origin same है उनका ठीक ऐसे ही एक और example देख लो वर्टेब्र वर्टेब्रेट हार्ट्स और ब्रेंस या टेंड्रिल्स होते हैं थौन एंड टेंड्रिल्स ऑफ भोगन वेलिया एंड कुकर बिटा रिप्रेजेंट homology लेकिन दोनों का काम ही अलग है थौन it's more like protection tendrils is more like support ठीक है तो यह आपने देखा divergent evolution हुआ क्योंकि एक शुरुवात में common था धीमे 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 diverse होता चला गया तो एक से जादा बनता चला जा रहा है ना इसलिए divergent कहलाएंगे अच्छा homology is based on divergent evolution whereas analogy refers to a situation exactly opposite तो homology तो हम समझ लिए homology मतलब similar origin origin के base पे हम homology बता रहा है homo मतलब same ठीक analogy different origin origin के base पे तुम homology और analogy सोचना function के base पे नहीं अब जो wings है butterfly की या birds की they look alike तो क्या उनका origin भी same है नहीं they are not they are not anatomically similar structures though they perform similar functions यहाँ देको उल्टा खेल चल रहा है कि यह origin होगा यह origin होगा यह origin होगा यह लेकिन इसका function जो है function एक है तो देखो converge कर जा रहा है ना converge कर जा रहा है धेर सारा converge करना मतलब होता है कम हो जाना या एक तरफ concentrate हो जाना focus हो जाना तो इसी में देखो analogous structures are a result of convergent evolution मतलब different structures evolving for the same function and same similarity but no same ancestry बहुत important point और example देख लो examples याद रखना इनके homology और analogy के important है आते है exam में other examples of analogy are the eye of octopus and mammals आई तो देखने के काम आएगी लेकिन दोनों का origin ही different है या फिर the flippers of penguins and dolphins काम glide करने के लिए होता है लेकिन origin दोनों का अलग होगा तो हम लोग कह सकते हैं that similar habitat has that has resulted in the selection of similar adaptive features in different groups of organisms ठीक है क्योंकि अग सब पानी में रह रहे हैं तो सब को क्या चाहिए जो और पानी में रहे हैं पानी में जाना है तो उनको तैरने के लिए कुछ चाहिए लेकिन लेकिन मान लो वो structurally dissimilar थे शुरुवात में तो यह काम किसी और किसी और चीज को तो करना पड़ेगा ना ठीक है अब इसका सबसे अच्छा एक्जामपल आपने देखा होगा शकरकंदी सुवीट पटैटो यह रूट का modification होता है और जो ओखाते हैं भो स्टैम का modification होता है लेकिन दोनों का का यह है दोनों का काम है का काम है फूड स्टोर करना त collaborator example है root modification for storage of food root है यह और potato this is a stem लेकिन काम करता है दोनों same food का storage ठीक है अच्छा in the same line of argument देख लेते हैं similarities in proteins and genes performing a given function among diverse organisms gives clues to common ancestry ठीक है अब इसी case में हम देखे हैं कि आज की date में हमारे और बहुत सारे organisms same proteins होता है ठीक है same genes होते हैं बहुत सारे genes तो अब हम यह कह सकते हैं कि एक समय हो सकता है यह वो रहा हो evolve करते करते हैं थोड़े से changes आए थोड़ा बचा रहे गया तो common ancestry हम इसी तरीके से बोल सकते हैं इस इस बायो chemical similarities point to the same shared ancestry यह आपको बताई दिया मैंने तो I hope कि अब homology और analogy में अब confusion नहीं होगा कभी भी अगर वीडियो पसंद आया like करो subscribe करो comment करो and love 10 यह जो मेरा referral code है यह यूज करके आप unacademy से जरूर जुड़ना वहाँ बहुत कुछ है आपके selection के लिए plus अगर आप मुझसे personally जुड़ना चाहते हो तो मैंने अपना telegram link lk unacademy.ug add कर दिया है जहां पे मैं अपनी classes का चाहे वो unacademy के platform पे हो चाहे youtube पे हो regular update करता रहता हूं तो मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए thank you and bye